है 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 वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल मॉमेंट नवेश्च पर आप सब लोग को स्वागत है तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि IIT aha के exam में question paper को attempt कैसे किया जाए तो question paper को attempt करने से का कैसे करना है सारी बाते डिसकस करने पहले हम लोग एक बार कि IIT aha dan को आ expands कैसा होता है उसको discuss करने हैं तो सबसेए पहले में बताना चाहते हैं कि IIT unhappy में हमारे तीन सेक्शन होते हैं एक हमारा होता है सेक्शन ए इसमें हमारे आते हैं mcq इसमें आते हैं हमारे mcq फिर इसके बाद होता है हमारा सेक्शन भी इसमें आते हैं हमारे MSQ फिर इसके बाद हमारा होता है section C इसमें आता है हमारा NAT यानि कि numerical analysis type multiple choice questions multi selective questions numerical analysis type questions ठीक है तो सारी बात आद हम लोग करते हैं section A में क्या करना है हमारे एक marks के होते हैं 10 questions एक marks के होते हैं 10 questions और दो marks के होते हैं हमारे 20 questions तो इससे marking हमारे निकल कर आई 1 into 10 हमारे निकल कर आई 10 marks इससे निकल कर आई 40 marks और यह हमारा हो गया total 50 marks का 100 marks का total paper होता है आदा हमारा क्या होगा section A अब बाद आती section B की section B में हमारे होते हैं 2 marks के question होते हैं और उसमें 10 question होते हैं हमारे तो जाहें हमारे हो जाएंगे 20 marks 20 marks का हमारा MSQ होता है 20 marks का इसके बाद आता है section C section C में हमारे एक marks के होते हैं 10 N80 होते हैं 10 question होते हैं तो होगा 10 marks और और 2 marks के भी 10 हमारे question होते हैं तो यह हमारे होगा 20 marks हो तो यह आजाता है हमारा 30 marks का क्लियर है अभी कुल बच्छों का मेरे पाल मेसल आया कि सर MSQ में partial marking ओरती है क्या तो MSQ में partial marking नहीं होती है तो सब्सक्राइल में मार्किंग अब दाजम स्कीम MCQ में हमारे चार आप्शन होते हैं A, B, C, D इन में से एक करेक्ट होता है तो एक जो है Only One Correct सिर्फ एक करेक्ट होता है जो आपको लगा के आना है यानिकि सिर्फ एक सही होगा सही करके आए एक मार्क्स वाले पे तो प्लस वन मिलेगा अगर गलत किया तो मार्किंग इसकीम है MSQ में क्या होता है MSQ में हमारे A, B, C, D इसमें हमारे एक या वन और मोर देन वन एक या एक से ज़्यादा करेक्ट हो सकते है suppose करिए answer is A, B, D for example answer is A, B, D तो आपने आप A लगा किया हो तब भी मार्क्स नहीं मिलेंगे B लगा किया हो तब भी नहीं मिलेंगे आप A, B लगा किया हो तब भी नहीं मिलेंगे A, B, A, D लगा किया हो तब भी नहीं मिलेंगे आपने A, B, C लगा दिया तब भी नहीं मिलेंगे जब जितने भी combination A, B, C, D से बन सकते हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ आप ये लगा किया होगे क्योंकि दो marks का होता है तो दो marks मिलेंगे बाकी आप इसको नहीं करोगे तो वैसे भी marks नहीं करते हैं और उसके बाद हमारा एक box बनाओगा उस पर हम लोगों को answer लिखना रहता है ठीक है एक box होगा मलब question के नीचे जैसे इसमें mcq होते है एक, दो, तीन, चार इसमें एक ही tick होगा चाहिए इन चारों में पर एक कर लिए mcq में mcq में चेक box वाला option होगा यानि की एक, दो, तीन, जितने चाहो तो ने check टिक कर सकते हो इस तरह दे option लेगा नेटी में कहोगा box बनाओगा box के नीचे यहां बटन में नहीं होगे एक, दो, तीन, चार, पाँच मुझे exactly एक दब सही ते याद नहीं न शायद दीरों यहां पर और यहां पर हमारा शायद point बना होता है यहां पर हमारा minus बना होता है और कुछ clear वाला option एक बटन होता है और इसी दरीगे तर back space वाला एक बटन होता है यह हमारे बटन होता है यह आपका answer है minus 35.89346 यह आपने कोई value calculate करी आपका यह answer आया है ठीक है अकसर जो है एन 80 के question में क्या लिखा रहेता है up to two decimal ठीक है up to three decimal ठीक है आप लोग नहीं समझते है इसको भूल ले इससे कोई मतलब नहीं है two लिखाओ या three लिखाओ आप question को solve करिए जो values आप ले रहे हो सकता है जी की value आप 9.8 ले 9.83 को बच्चा ले ले अगर जो value उन्होंने दी है हो दकता है plants constant of 6.6 into 10 की power is 34 लेने कोई बच्चा 6.6 to 6 into 10 की power is 34 ले तो point में कुछ न कुछ डिफरेंट आएगा answer तो यहां पर कभी जैसे अगर गिंदी वाला question आ जाए कि मान लिजिए कितने electron या कितनी states हैं या कितनी degeneracy है तो answer degeneracy नंबर होगी दो चार छे पांच यह सब हमारी degeneracy हो सकती है लेकिन कोई किसी चीछी value निकान ली हो तो point में आ सकती है पॉसिबल है अब number वाले में तो जैसे किसी चीछी चीछ का answer आए 2 यानि कि electron पूछा है या द लिखा तो marks cutting यह नहीं गलत लिखा लेकिन पूरे मिलेंगे क्योंकि हमारी negative marking नहीं होती है negative marking हमारी नहीं होती इसमें एक marks विलेगा सही पर गलत लिखा तो कोई problem की बाद नहीं है अचा अब यह सारी चीज़ें सबश्चते जाए बहुत ध्यान से यह हमारा point ऐसे लिखा suppose करिए उन्होंना question में दिया था up to two decimal तो आप यहां पर round off करते हुए छे इसने पांच करा पांच से यह चार हुआ चार से यह 89 तो आप लिखकर आ गए minus 35.89 कुछ यहां पर five ले लेंगे तो जादा बेटर रहेगा six से ले लो इसको तो आप यह लिखकर रहा है six four six आप round off करते रहे तो हो सकता है आपका answer यहां पर थोड़ी देर के लिए यह आ गया round off करते हो तो आप ही लिखकर रहा है अगर range अमारी खाली यहीं तक उन्होंने दे रखी है तो गलबड हो जाएगा तो कहने का मतलब यह बच्चे जब अक्सर मुझसे जब मैं पढ़ाता हूं आइडिया हमके बच्चे को तो वह भी यह सवाल करते हैं कितने डिट तक लिग अब एक दो यूग लिख करने में तो टाइम हैं कुछ नहीं लगता है एक्जाम देने इसलिए जा रहे हैं कि हमको सही आंसर निकालना है ठीक है तो जो भी आपका अंसर आए आप पूरा लिख कर आएंगे टू डेसिमल त्री डेसिमल के चक्कर में नहीं पड़ेंगे पां तो उसके चक्कर में नहीं पड़ना है हमें जो आंसर ने अच्छा ये बताओ किसी चीज़ का आंसर उनमें का थी डेसिमल निकालो मालो आगया 68.956 यह किसी चीज़ का तीन डिजिट की वैलू का आंसर था अगर आप ये लिख कर आओगे तो हो सकता है उनके पाद एक सकते हैं यह भी नंबर तो इसी के अंदर ही फॉल होता है ना तो प्रॉब्लम क्या है आखिर पूरा लिखो ना जो भी वैल्यू निकरकर आप पूरे लिखो माइनस के साथ है तो माइनस लिखो अगर किसी चीज़ की लेंद पूछा है लंबाई माइनस तो दोड़ी नहीं ह तो माइनस पूर में आपको इसकी हाइट चारी मीटर चारी अंटी मीटर लिखनी है वह माइनस ताइन यह शो करता है उल्टा तो यह माइनस कहां पर लगाना है कहां पर नहीं वह फिजिक्स की पार्ट है लेकिन आपको यह सारी चीज़े आनी सही है ठीक है माइनस है तो मा पैटन को हम लोगों ने समझा, अब हम लोगों समझने आ रहे हैं, आकिर हम लोगों को question paper start कहां से करना है, और क्या चीदे करनी है, इस वीडियो को end तक जरूर देखिएगा, definitely इस बात की मेरी guarantee है, संडे वाले दिन आपके अंदर पिल्कुल भी pressure मी होगा, आप एकदम perfect strategy है, यह होती ही अच्छी strategy, मैं जो आपको बता रहा हूँ, पर्फेक्ट स्टेडिजी है, एक computer based exam के लिए, तो इसको note कर लीजे, अब कुछ मैं सदानतिक बाते करूँगा, फिर उसके बाद हम लोग paper कै मैं बीज-बीज में physics के लिए बता रहा हूँ हो तकता है, दूसरे subjects के भी बच्चे देखते हूँ, तो वो physics का इतना मैं बता रहा हूँ, उससे, idea तो at least दूसरे subjects के बच्चों को भी लगी जाएगा, ITIM के लिए ठीक है, तो general बात है यह, समझ लेना, physics में हमारा जो question paper होत होता है, यह tough होता है, यह moderate होता है, यह easy tough moderate question paper का मतलब क्या होता है, मैंने बच्चों के पूछा, class में, MCQ one marks, MCQ two marks, easy कौन सा होगा, tough कौन सा होगा, उन्होंने कहा, अच्चा एक marks का है, तो 100% यह easy होगा, उन्होंने बोला, एक marks वाले easy होगे, और दो marks वाले tough होगे, मैंने का, बिल्कुल गला, question paper बनता गयसे है, यह बात ध्यान लखो, आप समझो, सारी बाते हैं, यहीं से सारी और एक tough, यानि कि हमारा MCQ करा है, एक marks का, बच्चन का easy बनेगा, दो marks का, आपको भी यह लार होगा, जो academics में लोग देखर आते थे, जो long question होता था हमारा, हमारा long question होता था, चार marks का तो जादा, मतलब tough होता थे, long में बूचे आता था, short में बूचे आते थे, one nine वाले answer, एक marks मिलते थे, तो आप भी logic यहां पर भी लगाते हो, यहां पर यह logic नहीं लगता है, this is complicated exam, यहां पर इस तरीके का कोई logic नहीं लगता है, एक marks के question में भी easy होंगे, easy, easy को easily होगा, moderate को M से और tough को D से, ठीक है, easy, moderate, tough का combination होगा, एक marks में easy की तादाद हो सकता है, जादा हो, ठीक है, दो marks में क्या होगा, दो marks में भी easy होंगे, ऐसे question होंगे, जो एक line में हो जाते होंगे, दो marks के सका वंदर यह धोले ही tough है, easy, moderate और tough, जब paper सेट कर जाता है, यानि कि हर परकार में उनको हर तरीके के question देना है, यानि कि MSQ भी easy tough moderate देना है, और NAT भी easy tough moderate देना है, और easy tough moderate, NAT1 marks का होगा, इसका मंदर यह दोनी नहीं है, NAT1 marks का है तो easy है, NAT2 marks का है तो easy है, हाँ, एक मज़े की बात यह है, कि दो marks के जो NAT होते हैं, उनमें easy की मात्रा कम होती इसमें, अगर एक marks 10 हमारे question, NAT में एक marks के, तो 5 easily लगा ले जाओगे, लेकिन इसमें 10 में 5 नहीं होंगे, दो marks का हमारा कम हो जाता है, वही चीज़ हमारी यहाँ पर यह हो जाती है, MCQ में, कि दो marks वाजे जो question होते हैं, जैसे हमारे एक marks में बहुत ही, अगर जैसे मैं बात करूँ, 2019 का question आ गया, वहना 7 question एक average बच्चराम दिखर सकता है, बन में, लेकिन इस वहीं MCQ जो 20 question होगे, question paper को attempt करने के लिए बहुत ज्यादा important है, सुनते जरूर रहिएगा, ठीक है, यह सारी चीज़े सामन में आ लिए, one marks, two marks, सारी चीज़े, दिमांग में दीरे-दीरे करके लेते जो, ठीक है, MCQ mix हाटा है paper, अब question paper overall tough कैसा होता है, overall tough आ गया, overall tough का मतलब यह है, गारे, one marks में tough की इसम्हाट ज़दा हो गई, two marks में tough के मतलब, एक दू question मलगए, एक ज़दा टफ आ गया, एक ज़दा यह tough आ गया, एक जयदा बहुदा यह tough १ा गया, एक ज़दा मैस्क्यू गा, टो total एक-एक friction भी ज़दा थफ आ गया, तो कितने marks हो गए, 10 मांक्स 10 मांक्स हो गया कुछ नहीं फर्कोरा सिर्फ एक मांक तक्स देख एक मांक्स टफ करा पेपर देखो बहुत इसको अच्छे दे समझो पेपर में अगर पहले वही 7 हो जा रहे थे अब एवरेट विच्चे दे अच्छे होंगे तो पेपर हम लोग कहते है टब बनेगा 2019 में जनरल बच्चे को IIT फिसिस्की मैं बात करा हूँ तेरपन माक्स पे मिली दी 2020 में तेरपन 43 माक्स तेरपन 43 के बीच में पेपर में कोई फ़र्ग नहीं था लोग नहीं कहते हैं जो एनलिसिस होती है मैं ये बता रहा था पिष्टी बार कि पेपर लोग कहरें दे 2020 की 19 की यही तरह पेपर है लेकिन मैंने ये का पेपर 2019 की तरह नहीं है पेपर तो 2019 से थोड़ा था अच्छा है और जादा फर्क नहीं था फर्क क्या था हर सेक्षन दे के कुष्टन इनमें टब बना दिया दो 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 छे एक एक साथा नौदास मार्क्स का फर्क तो आई जाएगा अगर टब बना देंगे जो एवरेज बच्चा तिरपन ला रहा था वो अफते तारिस लाया 2020 में किलियर है तो इतने पर आये टीम उसको मिली ऐसा नहीं कि 2020 में सीटे बहुत जादा बढ़ गएंगी इतना भी फर्क नहीं आया तो लगबद 21 एक्जाम है बस देखे यहां पर यह लॉजिक समझ में आया अब हम लोग में इंपॉर्टन बात पर आते हैं आज की कि पेपर को अटेम्ट कैसे करना है हम टाइम सेफ करना चाहते है सारी चीज़े मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ और यह वीडियो आये टी जैम के एक्जाम से पहले जो देखेगा डेफिनल्टि उसका आई टी यांग के एक्जाम बदलने वाला है एक डम परफेक्ट एनलिसिस जिसको बोलते हैं हम लोग परफेक्ट एनलिसिस करेंगे ठीक है अब इसके बहुत शांदार दरीके थे हम लोग समझने वाले एनेटी में निगेटी मार्किंग तो नहीं है हम छोड़ कर नहीं आएंगे हम तुक्का कैसे मारें अब आप को कि पर सॉल्व करेंगे सर क्या जो आता हो उसको टाइम मिलेगा हम तुक्का मारेंगे सर अभी मैं सारी सीथे हब ओ करता हूँ साराा अभी सारा मैंरिजमेंट करते हैं कि कैसे आत्सके पर करना है एक बच्चे का सवाल मैशेज आया सर मने इनेटी से सॉल्वumm करने का सोच रहें अब सुनना इनेटी में दस हमारे एक मार्क्स वाले 10 हमारे 2 marks वाले है टोटल 30 marks का NET है अब वो बच्चा solve करना है start करा उसने 10 marks 5 होगा easily 5 में time लग रहा तो उसने try करा try करा नहीं हुआ 2 marks में आया try करा 4 हो गए और try करा solve करने कोशिच कर तरह नहीं हुए अब उसने का NET section मेरा हो गया है तो जब NET section उसका हो जाएगा न सिर्फ 30 marks करने में ये पूरे total का कितना है paper 30% time लेकर उसका 30% दे जादा निकल जाएगा यानि कि एक गंटा 15 मिनिट हो जाएगे approximately 100% इस बात की मेरी कारणती है अगर कोई MSQ में शुगवात में कहें मैं सारे MSQ ट्राइग करूँगा 100% वो आदे गंटे दर 20 marks का आता है MSQ 1-5 तर टाइम लेना चाहिए इसको जितना है उत्रही चलो कि मैंने बताया नहीं easy mod debt तब हर जगा होता है तो 1 by 5 टाइम लो तो 800 C का 5 यानि की लेना चाहिए 36 35 35 इस से जादा ले लेगा 3 साल वो जाएंगे 2 जूल जाएगा उसमें 2 और 3 में इसका A B तो आंसर या C वाला है की नहीं है 2 वोश्चन में इससे जूल जाएगा 2 में और अधाई फस जाएगा टाइम अपना बर्बाद करेगा बच्चा यही तो आम कॉंपडीशन है जो एक अच्छा बच्चा फिजिस की नॉलेज के मेस्टी मैस की नॉलेज से जादा टाइम मेनेजमेंट भी बहुत इंपोर्टेंट है स्मार्ट थिंकिंग भी देखी जाती है कॉंपडिशन इस नॉलेज लिए नॉलेज अच्छ जाथ अच्छ बचताओ डाइम आएंगे नुमेरिकल्स भी आएंगे ट्रीकी कोश्चन भी आएंगे इसे कॉश्चन दो चार रखे जाएंगे एक दो एक दो होंगे जो टाइम तुमारा खीच लेंगे लंबी सी कैल्कुलेशन सौल कराएंगे तीन पेज में बस वो कोश्चन का कामी ये होता है कि तुम कहीं चार और मांक्स छे मांक्स लाने वाले हो उसमें फस के तुम अपने छे मांक्स छोड़ कर तुम वही दो मांक्स का एक MCQ कर पाऊ ये बनाय जाते हैं कोश्चन पेपर की बनता गयसे कोश्चन पेपर कैसे बनता ये समझ गये तो कोश्चन पेपर करना गयसे वो भी एक दम चुट के हम समझ में आ जाएगा क्लियर है सारी बाते हैं तक क्लियर है कि हर चीज हमारा होना चाहिए अब कोई MCQ है अब बतो तीस मास का MCQ कुछ होंगे ये कुछ नहीं होंगे दो घंटे में MCQ सेक्षन नहीं हो जाएगा जैसे ही डिल घंटा होगा न एक घंटा एक डिल घंटा होगा उसको लगेगा यार अभी तो हम MCQ में आदा पेपर तो भी बाकी है बस प्रेशर इदम जो घंटा यह होती है तो तक टक टक जाता है और फ्रेशर का समय नहीं देने हम लोग इतनी परफेक्ट स्ट्रीजिडीर पेपर को हैंडल करेंग है Πरेशार आए eclipse तो ये सारी में शुरुआ से लंभी v Hafoda होते जा रहे हैं कितनी नंबी हो मुझे उससे परवा नहीं कितने लोग देखें क्या व्यूजर मुझे उससे परवा नहीं है दस लोग गए अगर इसको वीडियो को पूरी देखेंगे मेरे लिए वही कुछी की बात है कि वो लोग अपना पेपर महुत अच्छा करेंगे अब देखो पढ़ने अन्दे कर तो इतना कोई टाइम बचा नहीं न सारी चीज़े क्या है अब एक्जाम सेंटर में जाना सारी यह सारी चीज़ें सोचो यह पर कैसे करोगे मेरी कैम मैं कहता हूं इसको 3-mode strategy में करो यह मेरी अपनी बनाई यह strategy है कभी तुम फियल नहीं होगे perfect strategy 3-mode strategy ठीक है choose anything यह तुहारे अपर है को इसमें रुकावट नहीं है mcq चूनो msq चूनो and at चूनो पहले mcq खुलता है msq चूनना जो तुम्हें मर्जी हो जब जैसे ही को लोगे बाई डिफॉर्ट वो कुश्चन नमर वन पर ही है वहाँ पर खुला हुआ मिलेगा जब कि एक्जाम स्टार्ट होगा अब तुम आले पाद ऑप्शन होता है कि तुम वहां पर तक तक आगे कहां पर पहुंच जाओ पूरी लाइन साइड में बना होता रहा है अधरवाइस ब्राउट बना रहे तो उसको श्राइब बना रहे तो एक पर देते हो लेकिन उसको ये कहां कि मैं आगे प्रप्तिक करूए अगार के लिए तो परफ़ल कर बन जाएगा नीचे एक ग्रीन बना रहेगा और फेल कर ना रहता है खाली अगे तो कि ने उ और तुम बाद में आखे सको देखना चाते हो priority में रख्था है कि इस question को मैं बाद में सब्च तरोगा तो जो तुम green हो जाते हैं वो count होगे जो तुम green करके यह जो मानलो तुम कर रहो हो ताइम अप हो गिया तो ग्रीन वाले काउंट होगा और जो तुम परपेल और नीचे बिलू टिक ग्रीन टिक होगा यानि कि ऐसे कोश्चन जिनको तुम कर चुके हो लेकिंगे तुमने अपनी पहचान के लिए कि मुझे बाद में आगे इसको फ्रिकन परमेशन करना है वो भ हमें प्रेशर बहुत होता है बच्चे बड़ा परशान होते हैं टेल्चर नहीं होता है ठीक है यह नहीं होगा और बीस नटकर टाइम मिले गए सारा खुद बढ़ना इंग्लिश में पूरा सब लिप क्या ही दो पेश पालते रहना मार्किंग इसकी यही सब समझते रहने बटन का सारे पांचो बटन का तुम समझते रहना मतलब क्या होता है ठीक है चालो अब अमनों यहां पर आते हैं वो सब लिखा हुआ सारी चीज़े मैं भी वहीं से बता रहा हूं मैं अपने बास से दोड़ीन बता लो अब तुमने कोई भी एक चीज चूस कर ली मानलो जै इसमें कितने दस थे इसमें थे पचास हो सकता है मैं इसको अगर उरा दस बीस दस दस इस तरह दे बाट दूं यह हमारा पश्राओं का лowe इन सीप्रों परशलें से बता कर दो है यह हमारा है कि मैं यह हमारा हुआ है कि अफैले चीज़ांड टुम सबसे पहले मैं लो तुमने अनरी दे श्टार्ट करा अट है तुमसे मैं लो दो मांस वालिय नेटी तीन सौल हो गए चार सौल होगा इतने भी हो गए एक या दिन नदर में तुम्हारे आट डास मिम्हें तुम्हारे तुम्हारे बहुत जल्दी हो तुमने कला इसको आते अगर नहीं आरा है तो छोड़ो पर टेंशन ना लो अगा मालो हो सकता है नेटी तुमने पहला टेक्शन इस्टार करा कोई कोश्चन नहीं लेनी है देखो हो रहा है जल्दी से हो रहा है तो करो कभी कभी ऐसा होता यार यह उल्द कर लूँगा अब बड़ी सॉल कर लूँगा अब वह 15 मिनिट पर सॉल वहाला कुश्चन लेए और समझ तो जाए स्टेडिजी फिर इसके पर MSQ में गए मालों तीन कोश्चन तुम से एजली तीन-चार इसमें भी हो गए यहां पर MSQ में है यहां पर छे साथ कोश्चन करता है और यह हमारे पाच कोश्चन तुमने कर लिए इस तरीके ते पहले जो अटेंट करने उनकी महात्रा कम हो गई अब जब तुम दूसरा राउंड चलाओगे अब मॉडरेट कोश्चन को छाटने की कोशिश करो ताइम कम लगता हो पहले वाले ते भले ही जादा लगे लेकिन अब हमें वह कुश्चन करना है दूसरा राउंड चलाना है अब दू इसमें त्मनें 3,4 और और कर दिए इसमें 1 भो पाया अरे लेपी 2 बातो इसमें पर दिड़ है यह और शाओ Kin GU पाएं और यहां पर तीन दों पांच 5 6 साथा नौ 9 कोशच्चन करें ठीक कहा हो जाएगा क्यों है चीन मायूंटि करे हो T अदो परोड लाप बंघ्मक्र लगई तुमनें एक हो पाया हुआ हो सब्सक्राइब और टाकर लगें एक तो बारा नौ चे कितने कुर्शन कर लिए तुमने अगर इस जाब से देखो छे नौ हमारे हो गए लगभग आधे से थोड़ा सा कम सब्सक्राइस मार्च कर लिए यह पचास में दूसरा वाला आउटमेटिकली तुम जब करोगे थोड़ा सा पैसा तालीस में कर लेजाओंगे तीसरा वाला राउंड छारीस में कर लेज़ाइए जब आधितरा क्या कुछ ऐसे भी तो होगे यह हो कर नहीं नहीं ना यह होई न नहीं राउंड में तुम और बढ़ा लेना इसी राउंड को ही थोड़ा लंबा कर लेना तीक है आखरी में 20 मिनिट बचा दरू लेना कि कुछ कुछ ऐसे होते हैं आखरी टाइम पे आखरी में करूंगा कि आखरी टाम में तुम नहीं चलना चाहिए यार 2 मांसी मिल ला है मनलब तुमारे माल लो 40 मांस 45 मांस अर्टालीज मांस तुम लाए धाय गंटे में अगरी कि तुम दो तीन मीनिट दो आदे गंटे में दो तीन मांस एक्स्टा करने कुछिश कर रहे हो तो इसको यह सोचो कि तुम और इजी वाले कुशन कर चुके हो तो अब टफ बच्चे हो उसमें से करने थोड़ा मुश्किल काम है न तो टाइम मत देखोगी है हमारा क्या है तो टाइम का और इजी मॉडरे टफ के यह लॉजिक समझ में हार होगा कुछ लोग जो अगर सोच रहे थे कि MCQ पूरा करेंगे, MSQ पूरा करेंगे, NAT पूरा करेंगे, Blender, Big Blender, Paper घराब करने वाले थे हो सकता है किसी की यह strategy काम कर जाए, कोई अच्छा कर जाए, लेकिन प्रेशर ना आए उसके एक्जाम में, Time Manage हो जाए हो सकता है, सबका अपना-पना अलग-अलग Thinking Power होती है, लेकिन यह strategy चा होंगी, समझ रहे हैं आप लोग यह पूरा कैसे करना है, यह हर पार्ट को हमको शुरुआत में करना है, यह logic दिमांग में कर जिनके बैठा हुआ है, कि हम पूरा एक पार्ट फिर दूसरा section पर तीसरा निकाल दो, Big Blender करने वाले हो, भाई तुम पहले एक घंडे में, भाई तो वो यह जो प्रेशार होता है कि दुबारा लॉट के नहीं आना है, तो तुम जबस दस्ति स्ट्वल करने के कोशिश करोगे, फिर इंसान तुक्के मारता है, गलत करता है, फिर आकर होता है, करता है, निके टिव में मार्स कर गया है, वो यही लोग होते हैं, समझ गया, तो यह इस वाले में क्या है, हमारे पास लोट के आने की चांसे रहे ना, इसी ही हो गए, एक मिनट में, दो-दो मिनट में, कंडाले, अब तीन दिन निट में हो रहे हैं, अब पास-पास-पास मिनट, छे-चे मिनट ले रहे हैं, अरे क्या दिक्कार है, इतने मार्स तुम इस strategy दे करोगे, तो तुम्हें लेकिए, यार, पहले ही हले में, मैंने 20-22 मार्स मिकाल लिये, अरे यार, cut, cut off clear, फिर तुम 12 और करोगे, तुम आज दिमारे, यार, NIT के लिए, और तुम और किसे, 7-8 मार्स, 10 मार्स और, अरे यार, आइटी पठना तुम हो, अरे यार, तो उनका इसको सतर पहुच जाएगा किसी का साथ पहुचे किसी का पचाथ पहुचे कि चाले यही स्टेटीजी दे लेकिन इस स्टेटीजी दे तुम अपने स्कोर को मैक्सिमाइज कर सकते हो और तुम प्रेशर में जो बच्चे आ जाते हैं ये एक बड़ी वह व्यता है कि आजकल बहुत ज़्यादा जो है प्रेशर में आ जा तो उनको हमाने नहीं देंगे में सब तक जिन्दा है तब तक आने तो मैं दूँग। प्रेशन को काफी बच्शों के कमेंट आ रहे हैं मैसेज आ रहे हैं तरीके का बच्चे के सर्थ मुटीबेट आपने कर दिया कुछ बच्छों के कि मौक्टेस मार्ण ते मांस नहीं और थे नेट गेट के प्रिवेजर को चेट कर बना दो मौक्तेस आजकर फ़र्जी वाले मौक्तेस्ट बहुत चलने बदार में तो बच्चे को बचने लिए इतना फिरी का कंटेंट अच्छा नहीं होता है फिरी की हर चीज अच्छी नहीं होती है तो समझ रहे बात कहीं हो निकलती लंबी होती है तो दी मोटीवेंट नहीं होना है वो सब कॉपी वाले आदे कुश्चन होते हैं पंद्रा मासुद ने नेट के कुश्चन कॉपी कर दिये बहुत हाई लेविल के या लग तरीके कि वो तुमारे से लेबस में नहीं ना वो आने ही नहीं है एक्जाम में तो व प्रेशर ना कोई टेंशन ने टाइम मेनेजमेंट मैंने जो यह रूल बता दिया थ्री मोट स्टेडिजी तीन बार हमको जो है करना यह स्टेप बाइस्टेप हर सेक्शन गो एक राउंड चलाओ कोई सब चूज कर लो हो सकता पहला बच्चा ऐसा करे mcq msq nat पहले राउं चलाओ तो मैं मन में यह होना चाहिए कि जो हो रहे हैं वो करते जाओंगे इससे फाइदा क्या होता है जो एजी होते हैं तुम करते आते हो तो तुम्हारी जोली भरती आती है तो तुम्हें वह confidence देता है जब तुम हार्ड पोश्चन चुरुवात में ही करने लग जाते हो तुम्हारी प्रेशर करता है और टाइम घटता जाता है इधार टाइम घटता है तो ताइम घट रहे घटे जोली भर नहीं रही है तो मैं लग रहा हो गगा जिन बच्चोंने ये वीडियो देखें उनको लग रहा हो गी हाँ पेपर अब समझ गया यह है इस तरीके सोच तो अगर आपको लगता है याप यही स्टेडि़ी फॉलो करोगे, जो बच्चे करने वाले हैं, इसको मेरी तरफ से fully recommended है, आप definitely कुछ को संडे को आगे, मेरा वादा है आप इसी चैनल पर आकर comment करोगे, सर आपने क्या बताया था, पेपर में बिलकुल भी tension नहीं हुई, बिल दे जाओगे, ठीक है, क्योंकि बहुत से बच्चे ITM में अक्सर बच्चे ऐसे होते हैं majority, जो JEEE का exam exam दे कर आते हैं, जैइनीट का, लेकिन बहुत से बच्चे अभी जैसे करी एक बच्ची जे मेरी बात हो ली थी, वह बो बहुत दी कि सर जो है, मैंने आज तक ही exam नहीं कैसे दिया जाता है, तो मैंने पेटा परिशान होने क्या जरूरत है, इतना कोई tension की बात नहीं न, चिल रहो, तो मैंने तुम्हें मैं समझाता हूं कि paper attend कैसे करना है, सारी चीने, तीक है, अब इसके बाद आती है, हम लोग बात करने वाले हैं, guess, how to make better guess, guess कहा करोगे, MCQ मे no guessing, no tukka, only 100% solve, जो करोगे वही, अचा, अभी मैंने एक वीडियो डाली थी channel पे, कि हम जब question paper, how to be sure in selecting the options, MCQ, इसका मैं link दे दूँगा, और मैं I पे यहाँ पर, जो पर I बन कर आता है, वहाँ पर भी देने की कोशिश करूँगा, वीडियो का link, लोगोंने एक वीडियो ब how to select MCQs में हम लोग options को select कैसे करें, उसकी वीडियो मैंने बनाई दी, मैं कोशिच ये करूँगा, कि ये I जो है हमारा, हम लोग यहाँ पर link दे दें, I पर हम लोग वीडियो का link देने की कोशिश करेंगे, तो चलिए हम लोग बात करते हैं कि हम लोग better guess कैसे करें, कि हमको नहीं बताना चाहिए, तो कुछ ethics होते हैं, फिर भी tricks बताना जरूरी है, बाकी तुम्हें कुछ lucky number मैं बताऊंगा, ठीक है, आप जो है, answer की मैंने देखी, बहुत observe की है, answer की जो होती है, हमारी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, आओ, बस ठीक है, ठीक है, कोई confusion दो नहीं, वैसे अगर ABCD है, इनको options क्या-क्या हो सकता है, या तो A हो सकता है या B हो सकता है, एक option अगर correct है, ABCD, 4 options होगे, यह हमारे होगे, 4 option, एक option हो सकता है, 4 हो सही है, इसका A की possibility है, ABCD, एक है हमारा A, B, C अगर हमारा सही हो तो एक option यह है A, B, C A, B, D, B, C, D A, B, C, A, B, D, B, C, D और कोई option बजना है हमारा A, B, C, A, B, D B छोड़ना है A, C, D A, C, D और हम लोगों ने A छोड़ दिया यही हमकर लगता है चार option हो जाएंगे A, B, C, A, B, D, B, C, D अगर हम लोग A छोड़ना है तो तीन option अब B, C, D ठीक है अगर B छोड़ दिया तो हम लोग अगर D छोड़ दिया तो अगर C छोड़ दिया तो चार option हमारे हो गए इसके बाद हमारा दो वाले नहीं हाँ चार option हो गए यह तीन वाला एक वाला चार वाला और option हमारे क्यों सकते हैं A, B, A, C, A, D B, C, B, D, C, D छे option हमारे यह यह यानि कि अगर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, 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 छे, चौदा, और कोई option possibility है वैसे मैं अगर मैं कुछ भूल ला हो तो आप लोग सोच ले ना मैंने I think हमको लगता है MSQ में हमारे 14 options हमारे पॉसिबिल्ट है उन में से कोई A करेक्ट है बागी 13 में मिलेंगे 0 या attempt करके ना हो तब भी मिलेंगे 0 और A मिलेंगे इसका अंदर यह होता है partial marking नहीं है clear तो अब ज़रा इसको समझेगा मैं बहुत एकदम बात बताने वाला हूँ ठीक है 14 ही है तो 1 by 14 प्रवाइटी किती है 1 by 14 यानि कि less than हमारी 6% हमारी probability है लगब 6% देख लेना डिवाइट करने पर 0.6 कुछ आएगा 0.06 देख लेना जो भी आए 65% उससे भी matter लेना वह मज़ेदार बात बताने हैं लोग चांसे इस बात के हैं कि ABCD वाला option उन्होंने ए a question में रखा होगा अब दो में आ जाए तो मुझको बात में ना कहा है दो में आ गया मैं probability की बात करो मैं तुमें समझा रहा हूं जो होता आ रहा है जो trend है मैं उसकी बात करने जा रहा हूं ठीक है और chances इस बात के हैं कि a हमारा a काई आ हो या ABCD वाला जो option है मतलब एक कोशन है इसा मिलेगा बाकी चार चार वो divide कर देते हैं तीन वाला और चार चार वो divide कर देते हैं दो वाला sortir और टीन कोंपिनेशन वाला और चar उनने करते हैं दो कोंपिनेशनफे है इसमें गेस करने के प्रोपैंटी काफी कम हो जाती है अब एक बच्छा है और उसने चे कुशन्स सॉल्ओ कर लिए है एक का अंसर लिखा उसमें लिखा A, B, C, D, एक option लिखा B, C, एक कलिका C, B, एक कलिका A, B, एक कलिका A, C, D, यह उसके option थे, ठीक है, तो देखो, अब कोई से भी जो बचे हुए चार option है, देखो A, B, C, D एक बार तुम अपनी answer की में लिख चुके हो, तो इसको इसक्रिवल पैड में, जो मैंने आखरी रूम टाइम बचवाया था, त्री मोड इस्ट्रेटीजी थे, तो दो-चार माक्स ऐसे कैसे मिलेंगे, मैं वो सिखा रहा हुए, तो मैं इन टाइम बेभी स्ट्रेट में क्या करें, जब मैक्सलों तू कर ले तो यार आप कोई सावी सब कर लिए, जो बहुत टॉप रेंग होते हैं, वो करते रहते हैं, आखरी तक सॉल्ड, मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूँ, जो एवरेज है, वो कैसे दो-चार माक्स एक्स्ट्राइल आए, बहुसे बैच्चे होंगे, जो सरको जाएंगे, आई नहीं रहे, उनके लि लगा कि आएक उप्शन वाला, तो महा तो वाला उप्शन वाला तो कभी तो कई नहीं वालना है, MSQ में, यह तो याद रखो, अब तुमने यह देखा यार, यह सब में बताया, यह तीन बार है, हस्यत इन चार में ते एक उप्शन और होगा, जो इसका होगा, बाकी तुमा अरे, की अब ज़रूरी तो नहीं दूसरी आंसर की भी ACD होती है, मैं प्रोबैल्टी तुम्हें सिखा रहा हूँ, कैसे निकालते हैं, पेपर में हर तरीके पर कॉंबनेशन रखते हैं, या कोई भी कॉंबनेशन में, यह नहीं कि ACD क्या लोग चीदों का अंसर होगा, यह की अलग होगी, ठीक है, अब तुम क्या करना है, इन तीनों में कोई सा भी एक तुम्हें जो मन करे, ABC, ABD, SBCD, अब इसमें भी गेस करना है, तो कैसे करना है, कि बाई, चार आप्शन होगे, तो कोशिश यह करना, की, कोशिश यह करना, जो चार कोशिश बचे हैं, उनमें स कि तुम नहीं चांदे, कोई नॉलिज के हिसाथ से कोई option कट जा रहा है, काचने के कोशिश करना, वो कंफन करने की कोशिश करना, मान लो जब चूर से दो, तुम्हें हैं, और एक कोशिचन का एक कंफन में, नहीं हो सकता, अब ठीकर नहीं हो सकता, तो, अगर तुम्हें ल फिर एक जिसमें तुम्हें confirm होगी यह तो होए होएगा और तुमको लग रहा है यारे ACD तो एक answer की है जरूरी तो नहीं हरा answer की ACD रखेंगे तो ABD और ABC बाकी जो बचे को में लिख देना option में तो शायद एक दो मास बढ़ जाए होता नहीं है मनलब कर सकते हो बढ़ सकते हैं बढ़ते हैं लोगों के मैने जिन लोगों को सिखाया है तो इस टेहनिक से बढ़ते है यह logic से एक दो मास बढ़ ज़ए हैं तो क्या हो रहा है यारे है कि लिए 10 मिन बेर और कुछ नंबर याद रखो एनेटी के लिए मैं जादा तो नहीं बता हूँ जीरो वन टू फॉर इनके फेवरेंट नंबर होते हैं जीरो वन टू फॉर और टू इनके आंसरगी में दो तीन में होता है अगर तुमने आंसर की निकाली है उन्हें ही कोई दो आंसर लिख चुके हो तो अब दो थोड़ी न अजाई जो भी तुमारा इंटीजर वाला अंसर आया हो उसे तुम्हें तुम्हें तुक्का ने मानना है क्योंकि उसके दुबारा उसी की यह अंसर की होने के प्रवेर्वंड़ी कम हो जाती है यह बात या रखना फिर तुम को इन लखी नमबरा वैसा नहीं कि दिकां एक नंबर है कि लिए आंटी तो वह तुन तक्का मार रहो हो वो सब भाई apa भाई नहीं लख आइसी भी हो तो थोड़ी लोगिकल हो तो जीडा तो नोग्रों तो नोग दीडा दूख गोर्में किती बता दिये चलो यार बच्चे हैं हसो को तुम लोगे सब देखकर सब में इतनी खुराफात कैसे सब पुरी करी है लेकिन यह सब भी आना चाहिए तिग्लम बादी आनी चाहिए सिर्फ फिजिस्स की नौलिज महां चेक नहीं होती है या केमिस्ट्री मैस्जिस चीद में भी ए आन्सर की चेक करो पुरानी मैक्सिमम् सब्सक्राइब होगा आर्मोस 90 परसंट के उसमें सब्सक्राइब कर देख लेना जब भी मौका मिले देख लेना ठीक है मैक्सिमम प्थर की बातों में दमें तो मैं उम्मीद करता हूं कि एक वीडियो सब बर्दस्त तो लोगों को य मेरे शुब काम नहीं तुम्हारे साथ नहीं और मेरे तुम्हारे साथ नहीं मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सेलेक्ट होंगे क्वैलिफाई करेंगे अच्छे से करो और बिल्कुल भी घबराना नहीं है एक दम चिल रहो मेरे स्टेटीजी को यह फॉलो करोगे मज़े से पेपर दोगे टाइम कट कब जाएगा पता नहीं चलेगा अराम से सौल करते करते हैं फूरा सम्मेनेज हो जाएगा ठीक है एक दम चिल रहो और अच्छा कुछ खौपी हो तेंचन ना लो फिरी रहो रिलाक्स रहो अब पढ़ने दो दिन में पढ़ाई नहीं होती कि दिए कोमडिशन की बन करके रख दो फॉर्मुला और मुला रिवाइस कर लो चैमस्टी वाले दो रियक्शन दो वगर याद करने हैं मैस वाले फॉर्मुला याद करने की यूद कोशिच करें जैते न्यूटन राफस्टन और यह सब नुमेरिकल अनने थी नहीं होते हैं इस इंस कुछ नहीं सब बन कर रखो वह एक एडमिक नहीं है तुम्हारा बोर्स और यह सी नहीं न यह तुम्हारी एक दिन की नॉलेज़ एक रात की नॉलेज़ चैको हो यहाँ बगुरा साल बर की ओ साल बर भी नहीं तुमने कोई चीज सीखी होगी अच्छे नुमेरिकल और उस तो मेरी शुकामना है तुम्हारे साथ है अच्छे से करो निखालो क्रेक करो फोड़ो फालो पेपर कोई भी दिक्कत हो कुछ भी हो कमेंट बॉक्स मुझको बताओ कि सरी यह प्रॉब्लम है हमने बिसक्स करते हैं उसके बारे में लाइक जलू कर दो वीडियो को अब मैं कह सक कोट की सर्वत है और बाकी कमेंट करके अपने वीडियो बताओ और यह वीडियो जो आइटीम के स्वेंड उन्द शेयर जलू कर दो थाकि उन तक भी यह पहुंच सके गुरूप सुरूप जो भी हो उन तक यह शेयर कर दो तो बाइवर्यवन टेक क्या थैंक यू जैविज करेक्ष झारेब के अविख झारेब कर दो समय मेंटाओ कर दो स्क्राइब कर दोट्ल मेंट सेयर जाह है जएल नहीं है है तो कर दो तो झाल झाल